चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ताके ऊपर सुल्तान है मत चूको चौहान। हमारी तैयारी दो सौ पर है बिरजू जी, 243 पर हमारी तैयारी है। जहां तक बात आपकी रही कि लोकसभा चुनाव में दरकिनार किया गया, गलत फीडबैक देकर और एक परसेप्शन गढ़कर बचकाना बयान दिखाई पड़ता है कि जिसने भी ये बात कही, तो अब हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। भारतीय जनता पार्टी को Bihar में चुनाव जितवाने के लिए राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी ने अपने आप को होम कर लिया और सहयोगियों का इस तरीके से आंख दिखाना, यह भारतीय जनता पार्टी को अब सोचना है, देखना है। देखिए, माननीय प्रधानमंत्री ने शुरू से आश्वस्त किया है आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी के साथ कि हमारे साथ अन्याय नहीं होगा। बात है कि तरारी सीट हो या Bihar के जो चार उपचुनाव हैं, इस पर NDA का परचम लहराना चाहिए। वो उपचुनाव में रहेंगे NDA के साथ में। सम्मान अगर आप दीजिएगा तो हम लोग तो हर वो काम करने के लिए तैयार हैं जो एक
NDA के अंदर पशुपति कुमार Paras को भारतीय जनता पार्टी ने साइड कर दिया है। पशुपति कुमार Paras NDA से आउट हो चुके हैं। इन तमाम चर्चाओं के बीच भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल देर रात पशुपति कुमार Paras से मिलने के लिए उनकर घर पर जाते हैं। तकरीबन एक घंटे तक दोनों नेताओं के बीच मुलाकात होती है और उस मुलाकात के बाद चर्चा होने लगी कि क्या फिर से पहले वाली स्थिति में पशुपति कुमार Paras जो है वो दिखेंगे। क्या इस मुलाकात से Chirag Paswan की जो बेचैनी है वो बढ़ेगी। मेरे साथ पशुपति कुमार Paras के पार्टी के प्रदेश के मुख्य प्रवक्ता है चंदन सिंह। कल मुलाकात हुई, कई चर्चाएं चल रही थी, अब ऐसा लग रहा है कि भाई सुकून बड़ी खबर है पशुपति कुमार Paras के लिए। दिलीप जायसवाल आते हैं, मिलते हैं, बात क्या हुई आखिर?
नहीं। देखिए, आदरणीय दिलीप जायसवाल से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी के व्यक्तिगत संबंध हैं और काफ़ी पुराने संबंध हैं। एक ही जिला से दोनों नेताओं का संबंध है, खगड़िया से, और बड़े भाई छोटे भाई का संबंध है और बहुत पुराना व्यक्तिगत संबंध है। आदरणीय दिलीप जायसवाल जी हमारे पार्टी दफ्तर में आए, उनका स्वागत किया गया और बहुत सारी बात हुई। कुछ बताने योग्य है, कुछ छिपाने योग्य है, तो अच्छी बात हुई है। और देखिए, आपने बताया कि कुछ लोग कहते हैं कि NDA का हिस्सा राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी नहीं है।
लोग नहीं, Chirag Paswan ही कह रहे थे कि भाई आप लोग तो NDA का हिस्सा है ही नहीं।
देखिए, जो भी कह रहा हो, अब हमको तो हंसी आती है इस बात पर और बचकाना बयान दिखाई पड़ता है कि जिसने भी ये बात कही, तो अब हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। आदरणीय दिलीप जायसवाल जी आए, पशुपति कुमार Paras जी से मिले, तो ये तो राष्ट्रीय जनता दल के जगदानंद सिंह से तो कोई मिलने नहीं ना आया था। अरे, भारतीय जनता पार्टी जो बड़े भाई की भूमिका में है गठबंधन में, और ये भूलना नहीं चाहिए कि आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नॉमिनेशन में साथ में गए, कई सभाओं में माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय गृह मंत्री जी के साथ मंच साझा किए। भारतीय जनता पार्टी को Bihar में चुनाव जितवाने के लिए राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी ने अपने आप को होम कर लिया। उसके बाद अगर किसी का बयान आता है कि राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी इस गठबंधन में नहीं है, तो हम सिर्फ हंस सकते हैं। और राजनीतिक समझ उनकी कितनी है, इस पर विशेष आकलन आप लोग ही कर सकते हैं। देखिए, माननीय प्रधानमंत्री ने शुरू से आश्वस्त किया है आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी के साथ कि हमारे साथ अन्याय नहीं होगा। तो आने वाला समय राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का बहुत बेहतर है, क्योंकि पूत के पैर पालने में ही दिख जाते हैं। तो अभी तो जुमा जुमा कितना दिन हुआ नई सरकार बने हुए, और सहयोगियों का इस तरीके से आंख दिखाना, या भारतीय जनता पार्टी को अब सोचना है, देखना है किस तरीके से वो इस सिचुएशन को डील करेंगे। राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी माननीय प्रधानमंत्री जी में शुरू से आस्था रखती है और हम जानते हैं कि हमारे हितों का संरक्षण माननीय प्रधानमंत्री जी करेंगे। हम लोग NDA के साथ में हैं और हमारे नेता ने स्पष्ट कहा है, अभी भी कहा है, खगड़िया के प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि Bihar के दो सौ तैंतालीसों पर हमारी तैयारी है। अगर NDA सम्मानजनक सीटें अगर हमको देती हैं तो हम लोग सभी सीटों पर अपने सहयोगियों को समर्थन देंगे, मजबूती के साथ मदद करेंगे। अगर सम्मान राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का नहीं रहेगा तो हम सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। ये तो हमारे नेता ने ताल ठोक दिया है, इसमें कहाँ कोई बट है।
लेकिन चंदन जी, एक सवाल है, चूंकि NDA के अंदर जब पशुपति कुमार Paras आपकी पार्टी को एक भी सीट नहीं दी गई, तब कहा गया है कि इस बार जो है वो Chirag Paswan का चला NDA में, और चिराग चाहते थे कि चाचा साफ हट जाए, चाचा साफ हट गए, लेकिन चुनाव परिणाम आया, Chirag Paswan कमबैक किए, केंद्रीय मंत्री बने। उसके बाद से जो उनके तेवर हैं, कई मुद्दों पर उन्होंने भाजपा का विरोध किया, भाजपा को वो आंख दिखा रहे सीधे तौर पर। क्या लगता है कि उनका भाजपा का आंख दिखाना, भाजपा को समझ में आ रहा है कि भाई पशुपति कुमार Paras जब तक थे तब तक सब कुछ ठीक था, लेकिन इस चिराग को हमने गलती कर दी अपने पास लाकर, इस वजह से Paras जी को तवज्जो दी जा रही है।
देखिए, आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी कभी भी मीडिया के लाइमलाइट में नहीं रहते हैं, दिखावे की राजनीति से बिल्कुल दूर रहते हैं। और शुरू से इनका राजनीति का जो पैटर्न आप देखिएगा, तरीका इनका वही है, सिंपल और साधारण रहना है और कार्यकर्ता के डायरेक्ट टच में रहते हैं। हर कोई जानता है कि तकरीबन 50 साल का राजनीतिक अनुभव है और संगठन को किस तरीके से Bihar में इन्होंने खड़ा किया है। हर एक कार्यकर्ता को बाई नेम बाई फेस पहचानते हैं, हर कोई जानता है। जहां तक बात आपकी रही कि लोकसभा चुनावों में दरकिनार किया गया, गलत फीडबैक देकर और एक परसेप्शन गढ़कर जिस तरीके से मीडिया में उसको प्रस्तुत किया गया और भारतीय जनता पार्टी ने Chirag Paswan को वो पाँच सीटें दी। तो हम लोग तो मानते हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी के वजह से वो वोट मिला। अगर वो सीट हमको मिलती तो हम भी पाँच में पाँच लाते सीट, और पहले भी आया है। आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी जब माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ मंत्रिमंडल में थे 2019 के बाद, कहीं कोई दिक्कत नहीं था। आज तक माननीय प्रधानमंत्री जी का कोई भी निर्णय हो, NDA का कोई भी निर्णय हो, उस पर कोई प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं था। और जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने सभी सांसदों से मिलकर आश्वस्त कर दिया कि संविधान से कोई छेड़छाड़ नहीं होगा, तो इसमें कहाँ कोई सड़क पर उतरने की बात थी। लेकिन अब कुछ ऐसे नेता हैं जो माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्णय पर प्रश्न उठा रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी उनसे अब डील करे किस तरीके से करती है। हम लोग आज भी माननीय प्रधानमंत्री जी में आस्था है, NDA में आस्था है। हमारी पहली प्राथमिकता है कि NDA के साथ 2025 का हम लोग विधानसभा चुनाव लड़ें। अगर सम्मान मिलेगा तो हम लोग साथ में रहेंगे, सम्मान नहीं मिलेगा तो रास्ता सबके लिए राजनीति में ओपन है।
अंतिम सवाल लेते हैं, तरारी पर दावा था, तरारी पर अभी दावा है, चुनाव आपकी पार्टी लड़ेगी चूंकि जो उम्मीदवार थे वो भाजपा में चले गए।
देखिए, राजनीति में उम्मीदवार का इधर उधर जाना बहुत बड़ी बात नहीं है। बात है कि तरारी सीट हो या Bihar के जो चार उपचुनाव हैं, इस पर NDA का परचम लहराना चाहिए। हमारे नेता आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी एकदम ताल ठोक कर हैं। अगर किसी भी उपचुनाव की सीट पर हमारे नेता की जरूरत होगी तो हमारे नेता बिल्कुल वहां पर उपलब्ध रहेंगे और जनता के बीच में हमारे सभी संगठन के जो हमारे कार्यकर्ता हैं वो उपचुनाव में रहेंगे NDA के साथ में। सम्मान अगर आप दीजिएगा तो हम लोग तो हर वो काम करने के लिए तैयार हैं जो एक, एक मजबूत सहयोगी को करना चाहिए। लेकिन अगर किसी की मंशा है कि पशुपति कुमार Paras का नामो निशान Bihar की राजनीति से मिटा दिया जाए, यह भूतो भविष्य संभव नहीं है, कभी नहीं संभव है। लोकसभा में जो गलती राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी ने कर दिया, अब वह विधानसभा में उसको हम लोग दोहराने वाले नहीं हैं।
लड़ेंगे।
हमारी तैयारी दो सौ तैंतालीसों पर है बिरजू जी, 243 पर हमारी तैयारी है, तो हम लोग इससे अब चूकने वाले नहीं हैं। चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ताके ऊपर सुल्तान है मत चूको चौहान। इस बार चूकने वाले हम लोग नहीं हैं।
इस बार चूकेंगे नहीं। जो चर्चा थी उन चर्चाओं के बीच पशुपति कुमार Paras से उनके घर पर जाकर, पार्टी दफ्तर जाकर दिलीप जायसवाल मुलाकात करते हैं। देर रात वो भी अकेले जाते हैं। कहा गया कि दिल्ली से वो सूचना लेकर, संदेश लेकर पशुपति कुमार Paras के पास पहुंचे थे। भाजपा कमान ने कुछ कहा, उन्हीं बातों को कहने के लिए दिलीप जायसवाल पहुंचे थे। और इसलिए भी अब कहा जा रहा है कि Chirag Paswan NDA के अंदर, चूंकि NDA के हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, और जिस प्रकार से वो नरेंद्र मोदी के खिलाफ दिख रहे हैं, उनके जो तेवर दिख रहे हैं, ऐसे में भाजपा को भी अब एहसास होने लगा है कि Chirag Paswan को चुनाव लड़ाकर, उनकी पार्टी को सीट देकर, पशुपति कुमार Paras को रोक कर, बैठाकर, घर में बैठाकर गलती कर दी। और इसीलिए चिराग आज आंख दिखा रहे हैं उसी भाजपा को जिस भाजपा के बदौलत पांच के पांच सीट जीते और केंद्र में मंत्री भी हैं। फिलहाल लोकसभा में बैठ गए, लेकिन विधानसभा में पशुपति कुमार Paras बैठने वाले नहीं हैं। सम्मान नहीं मिला तो फिर 243 की 243 सीटों पर चुनाव राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी लड़ेगी। आपकी क्या राय है? आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।